हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। आज के इस सेशन में हम लोग सीखने जा रहे हैं कि किस तरीके से हम cbse को हराएंगे उसी के गेम प्लान में। तो यहाँ पर आपको पीछे लिखा भी दिख रहा है कि cbse होगा क्लीन बोल्ड। अब मैडम cbse को कैसे क्लीन बोल्ड कर सकते हैं? मैंने सोचा आईपीएल का माहौल है, थोड़ा सा मतलब बात कर लेते हैं बॉलिंग वोलिंग की, तो तुम्हें थोड़ा इंटरेस्ट आ जाएगा तुम्हें। सो बेसिकली आज के इस सेशन में मैं आप लोगों को तीन चीज़ें दिखाऊंगी, ठीक है। अब तुम्हें पता ही है सेटिंग तो मैडम की हो ही रखी है cbse में, तो तीन चीज़ें मैं तुम्हें दिखाऊंगी। एक होगा question paper, previous year question paper, दूसरा होगा cbse की मार्किंग स्कीम, एंड तीसरा होगा कि भाई जो टॉपर है हमारे, जो कहते हैं ना शर्मा जी के गुप्ता जी के बेटे, जो अब मेरे स्टूडेंट्स होंगे, सो, um, वो क्यों टॉपर बने, उन्होंने अपने आंसर में ऐसी क्या तिलस्मई चीज़ें लिखी कि cbse वाला जो एग्जामिनर था ना, वो अपने सारे ग्रह कलेश, अपनी सारी बीवी की जितनी भी परेशानी है, सारी बीवी, कितनी बीवियाँ थी मैम उसकी, तो मतलब जितनी भी टेंशन थी उसकी, वो सारी की सारी चीज़ें भूल कर खुशी खुशी उसने उसको नंबर बांटे। सो बेसिकली cbse से नंबर किस तरीके से खींचने हैं हमें, वो आज के इस सेशन में मैं आप लोगों को बताऊंगी। तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं। चलिए, तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं एक क्वेश्चन जो हमारे प्रीवियस ईयर पूछा गया था, how are covalent bonds formed. कई बारी, लाखों करोड़ों बारी मैं आपको ये क्वेश्चन करवा चुकी हूँ, ठीक है। अगर आप लोगों ने मुझसे पढ़ा है तो आपको पता है कि किस प्रकार आपको अपने आंसर को फ्रेम करना है, किस प्रकार आपको चीज़ें लिखनी है, किस चीज़ को अंडरलाइन करना है, किस चीज़ को मेंशन करना है, ठीक है। परंतु फिर भी हम आपको बता देते हैं कि cbse क्या चाहता है कि आप अपने आंसर में क्या लिखो। ये है बेटा मार्किंग स्कीम। मार्किंग स्कीम क्या होती है, जब आपके जो टीचर्स होते हैं ना, चेक करते हैं ना पेपर, तो बोर्ड उसे अपनी तरफ से एक चीज़ पकड़ा देता है कि भाई तू ये चीज़ पकड़, अगर बच्चे ने अपने आंसर में ये चीज़ें या इसके आसपास की चीज़ें मेंशन कर रखी है तो बटे बटे नंबर उसे देने हैं, ठीक है। बड़ी मुश्किल से मिली है ये मेरे को, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं, cbse की साइट पर रहती है ये। चलिए, सो आंसर क्या है, how are covalent bonds formed का आंसर क्या है जो cbse चाहता है कि हम लिखें। Covalent bonds are formed by sharing of electron pairs या फिर pairs between two atoms. Ma'am इतना सीधा जवाब। अच्छा, टॉपर ने क्या लिखा था फिर, टॉपर का एक बारी चेक कर लेते हैं ना भाई, पता तो चले ऐसा क्या खाते हैं। जैसे हमारे दिमाग में सबसे पहले यही चीज़ आती है ना, पता नहीं क्या लिख के आ जाते हैं पेपर में, पता ही नहीं इतने नंबर कैसे आ जाते। अब देखते हैं हम कि क्या लिख कर आते हैं और किस प्रकार उनके बटे बटे नंबर आते हैं। अब नहीं ऐसी चीज़ें राज रहने वाली, ठीक है। चलिए, सो एक बारी चेक करते हैं। देखो हैंडराइटिंग पहले कितनी सुंदर है, ठीक है। जो तुम लोग कीड़े मकोड़े मार कर शाही में डुबो कर लिख कर आते हो वो गलती नहीं करनी है, वरना मैं ही तुम्हारी गर्दन पकड़ के घुमा दूंगी। हैंडराइटिंग ऐसे ही लिखो कि वो खुश हो जाए, अपने घर के सारे कलेश भूल जाए, ऐसी चीज़ें लिखनी है आपने।
Covalent bonds are formed by the, देख अब ये जो बच्चा है या बच्ची है पता नहीं कौन है, शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। CBSE के आंसर में भी शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होना चाहिए था, इसने भी शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन लिख दिया। और कोई बड़ी बात नहीं है टॉपर बनना, तुम्हें बस वही लिखना है जो स्वाति मैडम ने बताया है, और वो तो तुम कर ही लोगे। So sharing of electrons between two atoms, the electron shared belong to the valence shell of the atom. अब अगर ये बच्चा या बच्ची ये लाइन ना लिखती ना तब भी इसको पूरे नंबर मिल जाते, क्योंकि सवाल में क्या पूछा था कि भाई कोवलेंट बॉन्ड्स कैसे फॉर्म होते हैं, उसने सीधा सीधा बता दिया कि भाई जब दो इलेक्ट्रॉन्स आपस में शेयर हो जाते हैं ना, दो या चार या छह इलेक्ट्रॉन्स आपस में शेयर हो जाते हैं ना, तो वो कोवलेंट बॉन्ड फॉर्म कर देते हैं, ठीक है। और उसने इसी चीज़ को अंडरलाइन भी कर दिया है कि भाई एग्जामिनर का सीधा ध्यान यहाँ चला जाए, थोड़ी बहुत गड़बड़ी भी हो तो उसको इग्नोर कर दिया जाए। जिस तरीके से रसमलाई में पड़ी मक्खी को हम निकाल कर फेंक देते हैं, उसी प्रकार अगर आप लोग अपने आंसर में चीज़ें अंडरलाइन करके आओगे तो एग्जामिनर का सीधा ध्यान वहाँ पर जाएगा। वो एक आधी गलती को कहते हैं कि अरे इसकी तो कच्ची मांडी, अरे भूल चूक माफ ना, वो भूल चूक माफ हो जाएगी तुम्हारी, ठीक है। चलिए अब एक क्वेश्चन से तो तुम्हें समझ में आने का नहीं, you will be like madam एक और समझाओ। तो एक और क्वेश्चन तुम्हें मैं दिखाती हूँ। ये अगेन हमारा जो CBSE का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है उसका क्वेश्चन है। क्या है? The atomic radii of first group of elements are given below. First group में कौन से आते हैं? सोडियम, पोटेशियम, रुबिडियम, सीजियम, और उनके एटॉमिक रेडियाई भी मुझको गिवन है कि इसका एटॉमिक रेडियाई इतना, इसका इतना, इसका इतना, इसका इतना, सारा डेटा हमको गिवन है। डेटा देखकर घबराना नहीं है, ठीक है। जब हम लोग छोटे होते हैं ना तो हम डेटा देखकर घबराते हैं, जैसे जैसे हम बड़े होते हैं ना हम लोग डेटा देखकर खुश हो जाते हैं कि चलो फाइनली चीज़ें हमें सॉर्टेड मिले। अब सवाल क्या है मैडम, सवाल पर आइए। सवाल क्या है? State the reason behind the observed trend. कौन सा ट्रेंड है यहाँ पे? एटॉमिक रेडियाई ट्रेंड। क्या देख रहे हो तुम? 86 से 231 पे आए, 231 से 244 पे आए, 244 से 282 पे आए। So what is happening as I am moving from sodium to potassium, potassium to rubidium, rubidium to caesium, atomic radii बढ़ रहा है। तो मुझे यही ट्रेंड समझाना है कि क्यों बढ़ रहा है एटॉमिक रेडियाई। CBSE क्या चाहता है मैं क्या लिखूं? Atomic radii increases from sodium to cesium due to addition of new shells. बस ये मेंशन करना है तुम्हें अपने आंसर में, बस नंबर तुम्हारे कोई नहीं काट सकता है। अब देखते हैं टॉपर ने क्या लिखा है। अब वो यार टॉपर है यार, उसको थोड़ी तो अपनी टोर दिखानी पड़ेगी ना, वो थोड़ी तो हवाबाजी करके आएगा ही ना। तो एक लाइन में भी अगर तुम इस आंसर को लिखते ना वो एक्सेप्टेड होता।
इसने क्या लिखा है? The reason for the observed trend is because atomic size increases down a group. हमें पता है ये चीज़, जितने भी बच्चे ये वीडियो देख रहे होंगे सबको पता होगी ये चीज़ कि as we move from top to bottom atomic size increase होता है। कारण भी बताना है कि क्यों इंक्रीज होता है, और इस बच्चे ने वही कारण अंडरलाइन भी किया है। और कोई कमेंट सेक्शन में ये नहीं बोलेगा कि मैडम कहीं आप अपनी ही आंसर शीट तो नहीं ले आई हो, मैडम आप ही हो हमारी टॉपर, आपके अलावा तो कोई और टॉपर हो नहीं सकता है। ऐसी चीज़ें मत लिखना, ऐसे कमेंट पढ़कर आंखें भराएंगे फिर मेरी, ठीक है। बट मर्जी है तुम्हारी, लिखना है तो तारीफों के पुल बांध देना, ठीक है। चलिए अब टॉपिक पर वापस आते हैं। Since a new shell is added as we move down, this increases the distance between the nucleus and the outermost shell of atom, even though nuclear charge increases. हमें नहीं लिखना इतना कुछ, ये टॉपर है, इसको हवाबाजी करनी है, उसने कर दी हवाबाजी, सही हवाबाजी करी पर कर दी हवाबाजी। तुमसे सीधा पूछा गया है कि as you are moving from top to bottom size क्यों बढ़ रहा है? मैडम नया शेल ऐड हो रहा है। एक नंबर के क्वेश्चन में बस इतना लिखना है, because new shell is added, काम वहीं पर ख़त्म है। हाँ, अगर ये ज़्यादा नंबर का क्वेश्चन है तो तुम्हें थोड़ा बहुत ज्ञान देना होगा कि as we move from top to bottom new shell add होता है, न्यू शेल ऐड होने की वजह से न्यूक्लियर चार्ज घट जाता है, इसीलिए जो डिस्टेंस है वो इंक्रीज हो जाता है। You can write all of it अगर ज़्यादा नंबर का है। ऐसा नहीं है कि मैम एक नंबर के क्वेश्चन में क्या हम इतना सब ज्ञान नहीं लिख सकते थे। लिखो, बिल्कुल मनाही नहीं करी है, लिखो, पर ऐसा नहीं है कि इस आंसर को लिखने के चक्कर में, स्वाति मैम को इम्प्रेस करने के चक्करों में कि जब हम लोग बनेंगे ना टॉपर और जब हमारी आंसर की, जब हमारी आंसर शीट पब्लिश होगी तो Swati madam would be so proud कि ओहो हो हो बच्चे एक नंबर के क्वेश्चन में इतना डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन लिख कर आए हैं हमारे, ठीक है। इस साल मुझे तुम लोगों की आंसर शीट चाहिए ताकि मैं नेक्स्ट ईयर बच्चों को दिखा सकूँ अरे मेरा ही लिखवाया हुआ है सारा सब, ठीक है। प्रॉमिस करते ना सारे के सारे कि नेक्स्ट ईयर तुम्हारी आंसर शीट डिस्कस करनी होंगी मैं, ठीक है। चलिए, so it's totally upon you. एक नंबर के में तुम्हें इतना लिखना है, तुम लिख सकते हो, बट वो छोटे से भी कम चल जाएगा, ओके। चलिए अब एक और क्वेश्चन फटाफट से देखते हैं। ये भी हमारी पीरियोडिक टेबल का क्वेश्चन है। इसमें अपने को ये कैटेगरी और elements with their atomic mass given है और इससे रिलेटेड हमारे पास सवाल पूछे हैं। पहला सवाल क्या है कि भाई जो ये गिवन थ्री कैटेगरी है, category A, B and C, pick the one which forms Dobereiner triads. इनमें से कौन सी डोबरनियर ट्रायड को फॉर्म करती है, है ना। अगला है why did Mendeleev place elements of category A, B and C in three different groups, है ना।
Is Newland law of octave applicable to all the three categories? Give reason to justify your answer. बड़े मुश्किल से सवाल लग रहे हैं मैडम जी, सा घबरा रहे क्वेश्चन देख के। आंसर देख लेते हैं एक बार, मैं नहीं बोलूँगी बिल्कुल भी कि आंसर लिखो आप। सबसे पहले का आंसर है कि कैटेगरी ए यानी कि लिथियम सोडियम पोटेशियम हमारे डोबरनियर ट्रायड है, ठीक है। ये नहीं है डोबरनियर ट्रायड, ये नहीं है डोबरनियर ट्रायड। अब उसमें है कि भाई मेंडलीव ने अलग-अलग क्यों रखा? Because the physical as well as chemical properties of A B C are different. भाई तीन कैटेगरी में इसलिए रखा क्योंकि इस कैटेगरी के जो एलिमेंट है और इस कैटेगरी के जो एलिमेंट है उनकी प्रॉपर्टीज डिफरेंट थी। ये cbse ने अपनी मार्किंग स्कीम में मेंशन किया है। अब अगला है कि भाई इन कैटेगरीज में से क्या कोई न्यूलैंड लॉ ऑफ ऑक्टेव को फॉलो कर सकता है? नहीं, क्या न्यूलैंड लॉ ऑफ ऑक्टेव तीनों कैटेगरी में एप्लीकेबल है? सवाल ये है कि क्या न्यूलैंड लॉ ऑफ ऑक्टेव इन तीनों कैटेगरी में एप्लीकेबल है? तो सवाल है नहीं। रीजन भी पूछा है, सिर्फ ऐसे नहीं नहीं लिख के छोड़ देना है, रीजन भी है। Because Newlands law of octave was applicable only up to calcium. ठीक है, टॉपर जी ने क्या लिखा है? टॉपर जी ने लिखा है कि कैटेगरी ए यानी कि lithium sodium potassium forms Dobereiner triad. ठीक है, ब्रैकेट में मेंशन कर देना कि कैटेगरी ए के एलिमेंट्स कौन से, क्योंकि एग्जामिनर इसे पलट पलट के नहीं देखेगा ना, तो तुम मेंशन कर देना कि भाई लिथियम सोडियम पोटेशियम की यहाँ पर बात चल रही है। उसके बाद Mendeleev place the elements in different groups as they had different chemical properties. ये अगर यहाँ तक भी लिखता तो काम चल जाता, क्योंकि एग्जामिनर ने बोला है कि भाई बच्चे ने अगर केमिकल प्रॉपर्टीज तक भी लिखा है तो भी बात बन जाएगी। Understood everybody? आगे का जो उसने ज्ञान लिखा है you can totally write it. अब यहाँ पर है Newlands law of octave is not applicable to all the three, it is applicable only up to calcium. ठीक है, इतना लिखते बात बन जाती, बट उसको थोड़ी घबराहट थी तो उसने पूरा एक्सप्लेन किया कि since gallium and A S are found after calcium, कि भाई जो ये कैटेगरी है ना, इस कैटेगरी का जो ए एस हो गया, इस कैटेगरी का जो गैलियम हो गया, वो कैल्शियम के बाद आते हैं, इसीलिए ये दोनों category Newland law of octave को फॉलो नहीं करते हैं। बोर्ड ने नहीं बोला तुम पूरा इतना एक्सप्लेन करो, तो घबराना नहीं। अगर किसी टॉपर की आंसर शीट देखी तो खुद के ऊपर सेल्फ डाउट आने लग गए कि भाई ये तो टॉपर है, टॉपर हमेशा करेक्ट होगा। नहीं, मुझसे पूछो, एक टॉपर से पूछो, नहीं थी मैं पर मैं फिर भी बोलूंगी कि मैं टॉपर थी। मुझसे पूछो, टॉपर्स हमेशा करेक्ट नहीं होते हैं। एक कहावत होती है बेटा कि a thief knows a thief like a wolf knows a wolf, उसी प्रकार a topper knows a topper like Swati ma'am knows a topper, ऐसे मान के चलो। ठीक है, सो ऐसा कुछ नहीं है that you have to write everything, to the point रहना है, एब्सोल्युटली टू द पॉइंट रहना है। ठीक है, अब एक बारी फटाफट से मैम न्यूमेरिकल को कैसे अटेम्प्ट करना है ये और सीख लेते हैं।
अब आपके पास आ गए ये न्यूमेरिकल, एक इलेक्ट्रिक बल्ब है 200 वॉट, 200 वोल्ट का, 100 वॉट का, उसका रेजिस्टेंस बताना है, ठीक है। ये क्वेश्चंस हैं, मैं एक बारी बस बता देती हूँ कि कैसे अब न्यूमेरिकल को किस प्रकार अटेम्प्ट करना है, क्योंकि हम लोग थ्योरी तो बखूबी अटेम्प्ट कर लेते हैं, मैम न्यूमेरिकल में क्या क्या चीज़ें मेंशन करनी होती है, कई बारी कन्फ्यूजन हो जाता है, मैडम गिवन किस प्रकार लिखना है, मैडम सोल्यूशन किस प्रकार लिखना है, फॉर्मूला लिखना है या नहीं, a lot of confusions can be created. तो एक बारी बस ऐसे देख लो, cbse ने क्या बोला भाई, सीधा फॉर्मूला लिख, P is equal to V square upon में आर, वैल्यू पुट कर, आर निकाल ले। टॉपर ने क्या किया, P जो गिवन है वो लिखा, V जो गिवन है वो लिखा, फिर फॉर्मूला लगाया और फिर आंसर निकाला है उसने। तुम लोग भी ज़्यादा ना एकदम टशन में नहीं आना है भाई, cbse ने तो बोला ही नहीं है गिवन लिखो, तुम लोग लिखना गिवन, बिकॉज अभी तुम इतने फन्ने खां नहीं बने हो, तो गिवन लिखोगे तो कैलकुलेशन तुम्हारे लिए ही और ज़्यादा आसान हो जाएगी और ऐसे छोटे मोटे क्वेश्चंस के ऊपर अपना टाइम वेस्ट नहीं करोगे। तो बेटा गिवन लिखना है, फॉर्मूला लिखना है। देख एग्जामिनर ने फॉर्मूला पे टिक मारा है, मतलब उसे फॉर्मूला से ही है। अगर तुमने फॉर्मूला लिखकर आंसर निकाल लिया है, he is fine with that. आई बात समझ में? चलिए, सो ये इस तरीके से चीज़ें चली। अब देखो तुम्हें मैं थोड़ा ब्रेकअप बताती हूँ कैसे होता है, वो वाला नहीं जिसके बारे में तुम सोच रहे हो, ठीक है। फॉर्मूला लिखा, अगर केवल फॉर्मूला लिख रहे हो तो आधा नंबर मिलेगा, ठीक है। जैसे वो नहीं होता कि मैम क्या स्टेप्स के भी मार्क्स मिलेंगे, बेटा पेपर है मुजरा थोड़ी है जो स्टेप्स के भी मार्क्स मिलेंगे, बट यस स्टेप्स के मार्क्स मिलते हैं। अगर आपको कैलकुलेट करना नहीं आ रहा है, आपको one plus one is equal to two करना नहीं आ रहा है, फॉर्मूला लिखा है तो भी आधे नंबर मिलेंगे। उसके बाद इसको पूरा का पूरा कैलकुलेट करने का भी एक नंबर मिलेगा। पर मान के चलो भाई कैलकुलेशन नहीं आई, बहुत ही ज़्यादा प्रेशर में हूँ, आंसर नहीं निकाल पाए, तो आंसर ना निकालने के नंबर कटेंगे, बट केवल आधा नंबर कटेगा। तो अगर आंसर नहीं आया है, ऐसा मत करना पूरी कॉपी पे काटे मारा हो, पेपर फाड़ दो कि भाई हमारा आंसर नहीं आ रहा है। सिर्फ आधा नंबर कटेगा आंसर ना आने का, एक और आधा नंबर मिलेगा आप लोगों को। आई बात समझ में? गिवन लिखने के नंबर नहीं मिलेंगे, फॉर्मूला लिखने के नंबर मिलेंगे। जैसे यहाँ पर भी देखो तुम, फॉर्मूला लिखने का आधा नंबर मिला है आप लोगों को, कैलकुलेट करने का अलग नंबर मिला है। आई बात समझ में? और उसके बाद एनर्जी कंज्यूम्ड, पूरा आंसर निकालने का आधा नंबर मिला है। सो आंसर अगर नहीं लिख कर आओगे तो केवल आधा नंबर कटेगा, ज़्यादा लोड नहीं लेने का है। आगे बात समझ में? समझ में आ गया सबके? तो पेपर कैसा है यार, एज इजी एज दैट। इतने आसान क्वेश्चंस आने हैं, मिनी मिनी चीज़ों का ध्यान रखना है जो मुझे पक्का पता है तुम रखोगे, बाकी तो अपन लोग प्रैक्टिस मारते ही रहेंगे, ठीक है। चलिए, सो I wish you all the very best and just have faith in yourself, just keep on believing in yourself. सारी चीज़ें बढ़िया होंगी, बहुत ही बढ़िया तैयारी की है तुमने। एंड मोमेंट पर आकर एंग्जाइटी और डर के मारे जो भी पूरे साल करा है उसको मत खो। बहुत ही बढ़िया चल रहे हो and I believe in you and you all should also believe in yourself. ठीक है, चलो तो मिलते हैं फिर।